जय माता दी दोस्तों, स्वागत करता हूँ आपके अपने पसंदीदा चैनल पर। कल दिल्ली बाजार ने उनसठ के साथ खेल शुरू किया। फरीदाबाद में 78, गाजियाबाद में 40, गली में उनतालीस और दिसावर ने आज सुबह इक्यासी का खेल खोला है। कौन सी जोड़ियाँ इसके बाद अच्छी रहेंगी उस पर एक बेहतरीन चर्चा होगी। कौन सी पकड़ जोड़ियाँ रख सकते हैं जिससे आप सभी को खेल में मजबूती मिल सकती है। इसके अलावा आप सभी से एक रिक्वेस्ट, एक प्रार्थना, पकड़ जोड़ी सिस्टम कैसा लग रहा है एक बार कमेंट करके बता सकते हो तो ज़रूर बताना, क्योंकि दो दिन से हमारा जो पकड़ जोड़ी सिस्टम है वो राशि में कट रहा है। इकतीस रखी थी क्योंकि तैंतीस का खेल देखा था, तैंतीस में तिग्गी खुलने के दोबारा चांस थे। तीस रखी थी, इकतीस थी, बढ़िया जोड़ी थी। सैंतालीस गली वाली रिपीट खुल सकती थी। आपकी इकतीस इक्यासी में कटी है। इसके अलावा कुछ और कहने की जरूरत है नहीं, क्योंकि समीकरण बहुत अच्छे थे, बहुत अच्छे तरीके से तैयार किया गया था। गाजियाबाद में 40 और जो दिसावर में इक्यासी खुली है, ये आपको फरीदाबाद में बताई गई थी कि फरीदाबाद में 10 के बाद 40 या इक्यासी खुल सकता है। आपने देखा होगा जोड़ियां कहीं और डाल दी गई हैं कंपनी के द्वारा। जो समीकरण थे बहुत शानदार थे। अगर फ़ायदा लिया हो, थोड़ी समझदारी दिखाई हो, बहुत बहुत बधाई। दिल्ली बाजार में एक बार फिर पंजा पास हुआ है। पंजे के समीकरण मजबूत थे, आज भी मजबूत रहेंगे। वीडियो को अच्छे से सुनना, समझना, उसके बाद अपने खेल में लागू करना। कहीं कोई कंफ्यूजन हो तुरंत पीछे हट जाना, कहीं कोई डाउट हो तुरंत अपने आप से या फिर खेल को रोक के क्लियर कर सकते हो। जो बढ़िया लगे उसको इस्तेमाल करो, जो बेकार लगे उसको छोड़ दो। खेल की सबसे बेहतरीन चीज़ें यही होती हैं। आज पकड़ जोड़ी में क्या कुछ रह सकता है पूरे दिन के लिए, तो मेरे प्यारे दोस्तों आज का जो पकड़ जोड़ी सिस्टम है उसमें इक्यावन लाजवाब बन रही है, अच्छे समीकरण है। इसके अलावा सत्तावन का समीकरण बहुत बढ़िया बन रहा है। जिस प्रकार कंपनी ने फरीदाबाद को अठहत्तर दी है, SATTA अंदर आके पंजा बाहर भी ला सकता है, तो सत्तावन पचहत्तर का समीकरण भी बहुत बढ़िया है। इसके अलावा ये जो इक्यासी है ये आपको तिरासी का भी खेल दे सकती है पूरे दिन में कहीं पर भी। ये मेरी समझ से, मेरी ट्रिक से, मेरे पैटर्न से जोड़ियां निकल कर आ रही हैं जो पकड़ जोड़ी के लिए शानदार हैं। पंद्रह भी बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन मेन क्या है, पंजा अंदर की तरफ खोल रहा है। सत्तावन पंजा अंदर की तरफ खोल रहा है, अट्ठा अंदर की तरफ है, तिग्गी बाहर की तरफ आ सकती है। यहाँ पे तिग्गी अंदर की तरफ है, अड़तीस भी खेल सकते हो। अंकों की चाल को समझना, अंक किस प्रकार अंदर गिर रहे हैं या बाहर गिर रहे हैं, ये समझना भी बहुत बड़ी कलाकारी है। बस चीज़ों से फ़ायदा कैसे लिया जाए, यही कुछ बेसिक्स पॉइंट्स होते हैं जिनसे आपको सीधी जोड़ी और पलट जोड़ी खेलने में मदद मिलती है। ये आपके लिए पकड़ जोड़ी में सबसे शानदार सिस्टम रहेगा जो आपको फ़ायदा करवा सकता है। चीज़ें देख लेना, पसंद आए तो इस्तेमाल करना, वरना कोई दिक्कत नहीं है। विश्वास बने तो इस्तेमाल करना। विश्वास अपने कुमार भाई पर भी दिखाया जा सकता है। बहुत ही शानदार, ईमानदार, जानदार खाईवाल है जो सभी का काम ईमानदारी से लिखते भी हैं और ईमानदारी से उसका भुगतान भी करते हैं। आप सभी से निवेदन है, एक बार आजमा कर देखिए। अगर आजमा रखा है तो दोस्तों और जगहों पर फैलाइए, प्रमोट कीजिए कि भैया इनके पास अपना खेल लिखवाइए, क्योंकि आप सभी मेरी ताकत हैं। अगर मैं यहाँ से दस हज़ार, बीस हज़ार व्यूज़ पाता हूँ तो आप सबकी मदद से पाऊँगा। यहाँ से कुमार भाई का काम बढ़ता है, कुबेर भाई का काम बढ़ता है, तो सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह से बढ़ेगा, क्योंकि आप सपोर्ट करते हो। आपका सपोर्ट ही मुझे मजबूती देता है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप मेरा परिवार भी हो और मैं आपकी सेवा भी करता हूँ। तो दोस्तों आपको दिखाना है कि विश्वास आपको कितना है। अब यहाँ से शुरू करेंगे आज का खेल विद लोकेशन, क्या कुछ बेहतरीन मजबूत रह सकता है। तो दिल्ली बाजार में आपका उनसठ के ऊपर कौन सी जोड़ियाँ हैं जो सक्रिय हो सकती हैं? जिस प्रकार कंपनी रिजल्ट खोल रही है, मेरे हिसाब से इक्यावन का खेल बहुत बढ़िया रहेगा। जिस प्रकार कंपनी यहाँ पर पंजे का इस्तेमाल कर रही है, एक चीज क्लियर कट है कि पंजा अपनी राशि के साथ, आधी राशि जो कि जीरो होती है उसके साथ भी आ सकता है और उनसठ पे पंजा सेम रह के नहले पे जीरो आ सकता है। ये समीकरण होते हैं, आपको इन्हें समझना पड़ेगा। अगर आप ये समझ पा रहे हैं तो बहुत बढ़िया बात है, अगर नहीं समझ पा रहे तो उससे भी बढ़िया बात है। अब यहाँ पर एक जोड़ी जो कि मैं लगातार पकड़ कर चल रहा हूँ, जो कि तिरपन की रहेगी, कल भी दी थी, परसों भी दी थी, क्योंकि हाल फिलहाल में ना इसके समीकरण बन रहे हैं और जो समीकरण बनते हैं ना, मैं भी रोजाना सीखता हूँ कि जब समीकरण बनते हैं तो उनको लेके चलना चाहिए, उनको अपने साथ कैरी करना चाहिए। पंजा यहाँ पर एक बार फिर बेहतरीन रहेगा, चाहे अंदर की तरफ रहे चाहे बाहर की तरफ रहे। समझना आपको है, देखना आपको है, रिस्क लिया जा सकता है, क्योंकि तीन दिन से पंजा खुल रहा है, चौथा पंजा भी खुल सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। नहीं खुलेगा कोई दिक्कत नहीं है, तीन दिन से फायदा हो रहा है, एक दिन अगर नुकसान भी होगा तो कोई समस्या नहीं है, लेकिन ट्रिक वही लग सकती है, पैटर्न वही चल सकता है। अब यहाँ से बढ़ते हैं फटाफट से फरीदाबाद की तरफ। फरीदाबाद में अठहत्तर के ऊपर कंपनी क्या कर सकती है? तो अठहत्तर के ऊपर कंपनी का जो खेल रह सकता है वो आपका सत्ताईस का रह सकता है, जो कि दुग्गी राशि और सत्ते की होती है, सत्ते की राशि दुग्गी होती है। इसके अलावा यहाँ पर तिरासी का खेल मजबूत रह सकता है, आप देख लेना अगर आपको पसंद आए तो। इसके अलावा यहाँ पर एक पिचहत्तर का खेल भी मजबूत रह सकता है।
SATTA मेरी यहाँ पर पर्सनल चॉइस है, पहली चॉइस है, जिसके चांस बन रहे हैं खुलने के। अगर आपको समझ में आता हो कि भैया SATTA यहाँ पर बढ़िया रह सकता है, कोई एक आधी जोड़ी और रख ली, उससे अपना खेल चला सकते हो, कुछ और रखना चाहते हो तो कुछ और रख लो, लेकिन जो सबसे बढ़िया है वो आपके साथ साझा किया गया है, बताया गया है आपको। अब देखो गाजियाबाद में खेल थोड़ा सा मुश्किल खड़ी कर सकता है, लेकिन पासिंग आने की संभावनाएं बहुत बढ़िया बनेंगी। गाजियाबाद में 40 खुली हुई है, 40 के बाद मेरे हिसाब से 81 लाजवाब, 80 बेहतरीन, साथ में 10। अब देखो मैंने यहाँ पे अंक कैसे इस्तेमाल किए हैं। अट्ठा इस्तेमाल किया है दिसावर से, इक्का भी इस्तेमाल किया है दिसावर से, ज़ीरो खुद ज़ीरो के ऊपर ज़ीरो आ सकता है, क्योंकि आपने देखा होगा पिछले 10 दिन पहले, 7 दिन पहले चले जाओगे तो लगातार 4 या 5 दिन ज़ीरो मारा इसने, हम एक भी ज़ीरो से फ़ायदा नहीं ले पाए। कल फिर ज़ीरो छः के ऊपर इसने 40 मार दिया। तो ये सब चीज़ें बड़ी गौर करने वाली बात होती है कि अब यहाँ से इक्का मारेगा, जैसे 40 के ऊपर ये ज़ीरो है, इस पर इक्का मार सकता है क्या, या खुद ज़ीरो मार सकता है क्या, या यहाँ पर अट्ठा जो बन रहा है वो आ सकता है क्या। अब देखो यहाँ पे अंक बन गए इक्का ज़ीरो अट्ठा। कितनी ईमानदारी से आपके साथ साझा कर रहा हूँ, चाहूँ तो एक अंक छोड़ के जा सकता हूँ, लेकिन मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि चीज़ें किस प्रकार से कट सकती हैं, किस प्रकार से आ सकती हैं। अब यहाँ पर उनहत्तर खुल गया, ठीक है, तो आप बोलोगे ना इक्का आया ना अट्ठा आया ना चौ, ये ज़ीरो आया, कुछ भी नहीं आया। यहाँ पे तिहत्तर खुल गया, कुछ भी नहीं आया। लेकिन जो दिख रहा है ना, हम उसके हिसाब से चलेंगे, हम उसके हिसाब से जो रास्ता हमें दिख रहा है, रास्ता हमें दिखा भाई प्लेन एकदम बढ़िया शानदार रास्ता बना हुआ है। आप बोलोगे यार ये रास्ता जा रहा तो उसी रोड, उसी वहीं पर है जहाँ मंजिल पर मुझे पहुँचना है। आप चल दिए उस पर, आगे जाके वो रास्ता टूटा हुआ है, उस पर कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, या रास्ता बिल्कुल बंजर है, या वहाँ पर थोड़ा सा जानवरों का खतरा है, तो वो बाद की बात है। लेकिन पहले फ्रेम में आपने क्या देखा, यार रास्ता बहुत बढ़िया है, अच्छा रोड बना हुआ है, चल इसी से चलते हैं। तो हम जब काम करते हैं ना, तो इसी को आधार बनाकर काम करते हैं कि भैया ये चीज़ अच्छी है। कंपनी एकदम से कुछ नया रिजल्ट दिखा दे, वो सेकेंडरी है, वो बाद की बात है। लेकिन आपको यहाँ पर जो सबसे बेस्ट रहेगा वो कुछ इस प्रकार रहेगा। और एक बात मैं हमेशा विश्वास करता हूँ कि जो कुदरत होती है ना, ये आपको संकेत देती है। जैसे मैंने आपको बोला ना 40 के ऊपर उनहत्तर, तो ये जोड़ी आप अपनी खेल के चलना एक चांस बनाएगी, ठीक है। इसके अलावा इक्का ज़ीरो अट्ठा यहाँ पर शानदार है। आपका कोई अंक इस्तेमाल करने का मन ना करे, आप कोई अंक इस्तेमाल, इस्तेमाल मत करो। अगर आपको लगता है कि आज मुझे इक्का ज़ीरो अट्ठा खेलना पड़ेगा क्योंकि भाई बाबा जी ने बताया है मैं इनके अंक इस्तेमाल करता हूँ, तो कोई बात नहीं। पहले पचास के खेलते थे, पहले पाँच सौ के खेलते थे, तो अब सौ के खेल लेना। पहले सौ के खेलते तो अब पचास के खेल लेना, कोई दिक्कत थोड़ी है इसमें। अगर आप विश्वास दिखा सकते हो तो फिर पूर्ण तरीके से चीज़ों को भी तो समझोगे। अगर मैंने आप, आप मुझ पर विश्वास दिखाते हो और मैं आपको सिर्फ और सिर्फ अधूरी चीज़ें बताऊं तो वो आपके लिए थोड़ी सी हर्ट करेंगी। इसलिए चीज़ों को अच्छे से सुन लो, समझ लो, उसके बाद इस्तेमाल करोगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा।
अब देखो गली में नहला खुलने के चांस बनेंगे, बढ़िया। तो पहले यहाँ पे एक आएगी उन्यासी, जो कि पिछले हफ़्ते भी एक्टिव रही थी, संतानवे दिल्ली बाज़ार, फरीदाबाद उन्यासी, तो उन्यासी यहाँ पर बन रही है। एक इसी की राशि 89 की, ये उनतालीस की 89 बहुत बढ़िया बन रही है। साथ में जो मैं समझा रहा हूँ आपको, जैसे मैंने यहाँ पे समझाया ना, पंजा सेम उतर सकता है, नहले का ज़ीरो हो सकता है, ऐसी तिग्गी यहाँ पर सेम उतर के नहले का ज़ीरो कर दे। हालाँकि ये जोड़ी बंद चल रही है, पिछले महीने भी नहीं खुली है, उससे पिछले महीने ये रिपीट भी हुई थी खुद गली में, तो ये बंद चल रही है। लेकिन अब हमारा काम क्या है, हमारा काम है संकेतों को पकड़ना। हमने संकेत अपने आप के सामने समर्पित कर दिए हैं, रख दिए हैं। आपको पसंद आए तो आप इस्तेमाल कीजिए, पसंद ना आए तो छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात ही नहीं है। गली में ये खेल बहुत बढ़िया रहेगा और खेल अपना कुमार भाई के पास ही लिखवाएं तो बहुत शानदार बात है। जो भी आपका खेल बने, ज़रूरी नहीं भैया मेरा ही खेल खेलो, आप अपना भी गेम प्ले कर सकते हैं जो भी आपका बनता है। अब यहाँ से बढ़ते हैं दिशावर की तरफ। अब दिशावर में दो समीकरण निकल कर आ रहे हैं। समीकरण पहला निकल कर आ रहा है, जिस प्रकार फरीदाबाद ने शुरुआती दिनों में इक्यासी के ऊपर तिरासी खोली थी, एक समीकरण वो बहुत बढ़िया बन रहा है, क्योंकि सुबह जो तारीख बनेगी वो बाईस बनेगी, है ना। तो बाईस के हिसाब से मैं खेल चला रहा हूँ। जो बीस से पच्चीस के बीच की ट्रिक है उसे आप कंटिन्यू करोगे, मैं जो हाल फिलहाल में खेल दिख रहा है उसके साथ चलूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर मेरा एक पंजाबी बन रहा है जो कि इक्यावन के साथ है, मैंने दिल्ली बाजार को भी दिया, मैं दिशावर को भी दे रहा हूँ। साथ में एक मेरी इकहत्तर मजबूत बन रही है। यहाँ पे इक्का या तिग्गी खुलने के चांस रहेंगे सुबह, आप देख लेना आपको कौन सा बढ़िया अंक लग रहा है। मेरे पास तिरासी पे तिग्गी है, इक्यावन इकहत्तर पे इक्का है। शानदार वीडियो आपके साथ बना के दे दिया है, समर्पित कर दिया है। परमपिता परमेश्वर से, दयालु से, कृपालु से, इस प्रकृति से, सभी से एक ही प्रार्थना होती है, रहती है और रहेगी। आप सभी के चेहरे पे मुस्कान, आपकी जो सेवा कर रहा हूँ उसका नतीजा आपकी मुस्कान, आपकी बढ़िया समृद्धि, खुशहाली, यही मेरी प्रार्थना रहती है। इसी प्रार्थना के साथ आगे भी बढ़ेंगे। कल फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी भाइयों को राम राम, नमस्कार, ढेर सारा प्यार।